નમસ્કાર, CNBC Bajar પર આપનું સ્વાગત છે. આપ જોઈ રહ્યા છો પ્રોપર્ટી ગુરુ અને હું છું Zarna Alkanti. તો આજે આપણે આ કાર્યક્રમની અંદર ખાસ વાત કરવાના છે કે હાઉસિંગ ફોર ઓલ, આ આપણા દેશના પ્રધાનમંત્રીનું સપનું છે, આપણા સૌનું એક નાગરિક તરીકે સપનું છે કે આપણા દેશના દરેક નાગરિકની પાસે પોતાનું ઘર હોય, પોતાની માલિકીનું ઘર હોય. પણ આ સપનું પૂરું કરવા માટે આપણે જે કહેતા હોઈએ છીએ કે મિડલ ક્લાસના લોકોને પણ ઘણી બધી મુશ્કેલીઓનો સામનો કરવો પડતો હોય છે, ઘણા બધા પ્લાનિંગનો સામનો કરવો પડતો હોય છે. તો જે સમાજનો અથવા આર્થિક રીતે જે પાછળ છે એ લોકોનું પોતાના ઘરનું સપનું કઈ રીતે પૂરું થઈ શકે એ એક મહત્વનો મુદ્દો આપણી સામે, આપણા દેશની સામે ચોક્કસપણે ઊભેલો છે. અને આ મુદ્દાને વાચા આપવા માટે અમુક ખાસ લોકો કામ કરી રહ્યા છે કે દરેકને પોતાનું ઘર મળી શકે, એમની આર્થિક પરિસ્થિતિ જે કોઈ પણ હોય. તો આ જે નબળો આર્થિક વર્ગ છે એને પોતાના ઘર કઈ રીતે મળી શકે છે અને આ માટે કઈ દિશામાં કામ થઈ રહ્યા છે એ અંગે આજે આપણે ખાસ ચર્ચા કરવાના છે. આ માટે મારી સાથે જોડાયા છે હેબિટન્ટ ઓફ હ્યુમેનિટી ઇન્ડિયાથી Rajiv Raman, જેઓ સિનિયર ડાયરેક્ટર છે programme and operations Habitat for Humanity ઇન્ડિયાના, અને સાથે જ મારી સાથે જોડાયા છે senior director resource development Habitat for Humanity ઇન્ડિયાના Suprita Tambe. आप दोनों का स्वागत है CNBC Bajar पर। तो बहुत ही एक अच्छा काम आप यहाँ पे कर रहे हैं। तो पहले तो मैं ये अपने दर्शकों तक भी पहुँचाना चाहूँगी कि आपका जो ये Habitat of Humanity India है, किस तरीके से काम करता है, क्या आपका लक्ष्य है, अपने बारे में थोड़ी जानकारी हमारे दर्शकों।
धन्यवाद, बहुत धन्यवाद आपने सीएनबीसी में Habitat for Humanity को बुलाया। Habitat for Humanity India जो है एक डेवलपमेंट सेक्टर पे काम कर रही है और इसका यदि मैं आपको इसका पास्ट यदि कहूँ तो करीब 40 साल से भारतवर्ष में काम कर रही है और 40 साल से जो काम कर रही है ये हाउसिंग सेक्टर उनका मेन सेक्टर के रूप में काम हो रहा है। और हाउसिंग सेक्टर में भी आ, कोशिश ये कि अफोर्डेबल हाउसिंग में हम कैसे पहुँच सकते हैं। अफोर्डेबल हाउसिंग जो कि बहुत गरीब तबके के जो EWS या एल I जी वर्ग के जो परिवार हैं उन तक कैसे हम हाउसिंग पहुँचा सकते हैं वो देखते हैं। हाउसिंग के साथ साथ हमारी कोशिश ये भी रहती है कि आ, बहुत अहम मुद्दा ये है कि हाउसिंग फॉर ऑल जो सरकार का चल रहा है प्लस SwachchBharat अभियान भी सरकार का चल रहा है, तो इन दोनों प्रोग्रामों के साथ में हम कैसे कनेक्ट बना सकें। जब कनेक्ट बनाने की बात है तो ये है कि आ, अनुदान के रूप में सरकार से पैसा आ तो रहा है, लेकिन क्या परिवार उसको कंस्ट्रक्ट कर पा रहा है या नहीं, ये एक बहुत बड़ा विषय है। तो उस और ध्यान हमारा केंद्रित है और आने वाले समय में हमारी कोशिश है कि एक बहुत अच्छा पार्टनरशिप, एक कोलैबोरेशन के साथ हम जो हैं सरकार के साथ भी और बहुत सारी ऐसी संस्थाएं जो इस स्तर पे काम करना चाहती हैं उनके साथ जुड़ेंगे और इसको आगे लेके जाएंगे। और 40 साल का एक बड़ा अनुभव है और जिस दौरान आने वाले समय में आपको और बताऊंगा इसके बारे में, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस भी रहे हैं हमारे और जुड़ के अच्छा लगा, लोगों तक पहुंचेंगे हम इसके द्वारा। धन्यवाद जी।
તો અહીં આગળથી આપણે જે વાત કરી રહ્યા છે કે આ જે ખાસ કરીને જે વાત આપણે થઈ કરી રહ્યા છે કે દરેકને પોતાનું ઘર મળી શકે એ માટેનો એક ખાસ પ્રયાસ જે છે એ આ હેબિટેટ ઓફ ઇન્ડિયા દ્વારા કરવામાં આવી રહ્યો છે. सुप्रीता जी, आगे आपसे ये जानना चाहूँगी कि EWS कैटेगरी में जो लोग आते हैं, जो मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ है भारत के, पूरे भारत में बहुत सारे राज्यों में, छोटे-छोटे गांव में, हर जगह पे ऐसे लोग हैं जिनको घर की ज़रूरत है, तो इनकी जो नीड है उसको आप कैसे एक्सेस कर रहे हैं, उनके लिए आप कैसे काम कर रहे हैं?
शुक्रिया हमको ये मौका देने के लिए। और मैं ये कहना चाहूँगी जो अफोर्डेबल और सिक्योर housing है, ये ना बल्कि एक रियल एस्टेट वाला मुद्दा है, बल्कि ये एक हमारे भारतवासियों के स्वास्थ्य से भी जुड़ा हुआ मुद्दा है। हम सभी मानते हैं कि रोटी, कपड़ा और मकान ये हमारे बेसिक नेसेसिटीज़ में गिने जाते हैं और ये हर मनुष्य का हक होता है कि उसे रोटी, कपड़ा और मकान मिले। तो अगर आप W World Health Organization W H O की रिपोर्ट भी देखते हैं तो एक बहुत गहरा संबंध पाया जाता है एक अच्छे आवास और एक स्वास्थ्य के बीच में।
हम्म।
सो, अगर हम सोचें या अगर हम डिफाइन करना चाहें कि एक अच्छा घर या एक संपूर्ण घर क्या होता है, तो हम ये ज़रूर मानते हैं कि सिर्फ चार दीवारी से घर नहीं बनती है।
हम्म।
और ये चार दीवारी भी खड़ा कैसे करना है, इसका निर्माण कैसे करना है, इसमें जो तकनीकी स्पेसिफिकेशंस है, जो डिज़ाइन है, इसके बहुत मायने होते हैं।
हम्म।
क्योंकि जब घर में नेचुरल वेंटिलेशन होगा, नेचुरल लाइट घर में आएगा, तभी घर के मेंबर्स का या परिवार के सदस्यों का हेल्थ अच्छा बना रहता है। तो इसके अलावा और क्या चाहिए घर को पूर्ण करने के लिए? सो जो हम कहते हैं बेसिक एमिनिटीज़, बुनियादी व्यवस्थाएं या सुविधाएं जो है, ये भी होना बहुत ज़रूरी है। जैसे पाइप वाटर कनेक्शन चाहिए, आपको गैस का कनेक्शन चाहिए होता है, बिजली एक बहुत अहम चीज़ है, क्योंकि रात में जब अंधेरा होता है तो जो स्त्रियां रहती है घर में या लड़कियां बच्चियां रहती है, उनको सिक्योर फील होता है अगर घर में और घर के अगल-बगल बिजली हो तो। इसके अलावा और क्या होता है, वेस्ट डिस्पोजल, ये भी बहुत अहम मुद्दा है। सो अगर आप देखें तो अफोर्डेबल एंड सिक्योर housing के मायने बहुत है, सिर्फ एक मकान या एक स्ट्रक्चर होने से घर नहीं होता है।
जब हम EWS या आर्थिक रूप से जो कमज़ोर है, इन श्रेणी के बारे में अगर हम बात करना चाहें तो आप देखोगे कि इस श्रेणी में ज़्यादातर लोगों का घर इनएडिक्वेट या अपर्याप्त होता है।
हम्म। हम्म।
इनमें बहुत सारी सुविधाएं नहीं होती है, एक छोटे से कमरे में 8-10 लोग मिलकर रहते हैं, तो उनको प्रिवेसी भी नहीं होती है और उनको एमिनिटीज़ भी नहीं होती है। इस वजह से उनका जो हेल्थ है या उनका जो स्वास्थ्य है, जो शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य, दोनों पर बहुत प्रभाव होता है।
हम्म।
तो अगर हम देखें गवर्नमेंट स्टैटिस्टिक्स भी जो है उसमें यही बताती है कि EWS housing एक बहुत अहम मुद्दा है हमारे देश के लिए और हमारे देश के विकास के लिए भी।
हम्म।
सो, इस पे गौर करना बहुत ज़रूरी है। और साल 2020 में एक रिपोर्ट आया था जिसमें बताया गया है लगभग 6 करोड़ घर की कमी है हमारे देश में।
जी।
सो, इस मुद्दे पे Habitat for Humanity, जैसे राजीव जी ने बताया, हम 40 साल से काम कर रहे हैं एक पूर्ण घर देने में, खास करके EWS segments के लिए।
हम्म।
तो ये काम में हमें बहुत सहयोग मिला है कम्युनिटीज़ का, जहाँ पे हम घर बना रहे हैं, बहुत सहयोग मिला है कॉर्पोरेट्स का जो हमें अनुदान देती है, और सरकारी तौर पे भी जो स्कीम्स आए हैं उससे हम EWS housing के, के और ध्यान दे सकते हैं। चलिए मैं आपको एक सत्य कथा भी सुनाना चाहूँगी जिससे ये प्रमाण आ, सामने आएगा कि एक घर होना कितना कितना अहम है एक आ, इंसान की ज़िंदगी में।
हम्म। हाँ।
तो हम चलते हैं उस्मानाबाद ज़िले में जो महाराष्ट्र राज्य में है, और हमारी जो होम पार्टनर है यहाँ पे वो श्रीमती विद्या मोरे है। वो आज भी उसी गांव में रहती है। तो उनका कहानी कुछ ऐसा है। विद्या मोरे अपने पति और दो बच्चों के साथ एक गांव में रहती थी उस्मानाबाद जिले के, और उसके पति दिहाड़ी मजदूरी से कुछ कमा लेते थे और उसमें से उन्होंने किराए का मकान ले रखा था और जैसे तैसे जो भी ज़रूरतें हैं परिवार के वो पूरा कर लेते थे। पर एक दिन अचानक उनकी सेहत बहुत ख़राब हो गई और वो उनका देहांत हो गया। विद्या पे जैसे तो आसमान बरस पड़ा। वो कुछ सोच नहीं पा रही थी, कुछ कर नहीं पा रही थी, उसके बच्चों के भविष्य का प्रश्न उसके सामने था, तो वो क्या करती। बेबस होके उसे वो किराए के घर को भी छोड़ना पड़ा और वो एक छोटी सी झोपड़ी में उधर गांव के बाहर ही रहने लगी।
हम्म।
इतने में सरकारी जो अधिकारी थे, जो ग्रामीण स्तर पे जो अधिकारी होते हैं, उन्होंने Habitat for Humanity को अप्रोच किया और हमने उसके लिए एक अच्छा और पूर्ण घर बांधकर उसके उसको दे दिया। उस घर से उसको क्या मिला? उसको मिली खुद की गरिमा, उसको मिली सिक्योरिटी, उसको मिली सेफ्टी और एक डिग्निफाइड लाइफ जीने का उसको मौका मिला। देखते ही देखते विद्या ने इस मौके को, मौके का भी बहुत फ़ायदा उठाया और उसने अपने घर में ही एक छोटा सा टेलरिंग का बिजनेस शुरू कर दिया। टेलरिंग के बिजनेस से ये हुआ कि वो अपने बच्चों का शिक्षण पूरा कर सकी, उनको खिला पिला सकी, उनको बड़ा कर सकी और उनके लाइफ को भी एक नई राह दे सकी।
तो एक घर से उसके जीवन को पूरी आगे की दिशा भी मिल गई कि अब वो अपने पैर पे आगे खड़े होके बढ़ सकती है।
हाँ जी, जी हाँ, जी हाँ।
राजीव जी, अब आपसे मैं आगे ये समझना चाह रही थी कि जैसे कि आप दोनों ने बताया कि पिछले 40 साल से आप इस काम के साथ जुड़े हुए हैं, EWS category में जो लोग आते हैं उनके लिए घर बना रहे हैं, अफोर्डेबल housing पे आप काम कर रहे हैं, तो अफोर्डेबल housing पे सरकार का फोकस अगर हम देखें तो पिछले 10 साल से है, आप उससे पहले से भी यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो आप अफोर्डेबल housing को किस तरीके से देख रहे हैं, क्या स्थिति में था, अब क्या है और आगे अफोर्डेबल housing को लेकर आप क्या देख रहे हैं?
देखिए, मैं आपको एक छोटी सी जर्नी पे ले जाता हूँ। इन द सेंस, यदि हम रियल एस्टेट का पूरा सेक्टर देखें, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में यदि हम उसका एनालिसिस करते हैं तो ये कह सकते हैं कि रियल एस्टेट सेक्टर अभी ग्रोथ की ओर है। और यदि हम ग्रोथ की बात करते हैं तो बहुत बहुत सारी क्लियर चीज़ें सामने निकल के आती हैं कि ये ग्रोथ के पैटर्न क्या हैं। और हम यदि थोड़ा सा एनालिसिस जो अर्बनाइजेशन का लेके चलते हैं, शहरीकरण का लेके चलें, तो आप ये देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग छोटे शहरों से, गांव से बड़े शहरों की ओर आते हैं ताकि वो एक बेहतर नौकरी पा सकें। ठीक है, तो वहाँ पे क्या हो रहा है कि अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है। अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है मीन्स यदि एक छोटा उसका यदि आकलन करें तो उसका एक परसेंटेज निकल के आता है करीब करीब 52 करोड़ के आसपास का जो पॉपुलेशन है वो अर्बन पॉपुलेशन है और नियरली 90 करोड़ के आसपास का पॉपुलेशन रूरल पॉपुलेशन के रूप में निकल के आता है। जब इतने बड़े पॉपुलेशन यदि अर्बन और रूरल में है तो कहीं ना कहीं ये इम्पोर्टेंट हो जाता है कि housing स्ट्रक्चर्स पे एक फोकस जाए करके, है ना। तो वो एक वहाँ पे जब मैं कह रहा हूँ कि housing पे एक फोकस जाए तो वहाँ पे तीन कैटेगरी ऑफ हाउसेस आ जाते हैं। एक तो हाई इनकम वर्थ के हाउसेस आ जाते हैं, एक मिडिल इनकम में भी आ जाता है और एक थर्ड जो आता है वो एक AffordbleHousing सेक्टर आता है। बट AffordbleHousing सेक्टर यदि अभी हम देखें तो गवर्नमेंट का एक बहुत अच्छा फोकस है। एक तो जो योजनाएं चल रही हैं अभी, प्रधानमंत्री आवास योजना एक बहुत बड़ी योजना है। और थोड़ा सा यदि हम पीछे जाएं, प्रधानमंत्री आवास योजना जो 2015 में शुरू हुई थी उसका यदि आकलन करें तो हमारे सामने इन्फॉर्मेशन ये निकल के आता है कि करीब करीब 2.93 करोड़ के आसपास तक लोगों को उन्होंने जो है आवंटन किया हुआ है और इस साल वो कह रहे हैं कि तीन करोड़ के आसपास आवंटन करें, जो एक बड़ा नंबर है। एंड कहीं ना कहीं मैं जो सुप्रीता जी कह रही थी छः करोड़ के आसपास का नंबर, तो कहीं ना कहीं मैं उससे रिलेट भी कर रहा हूँ कि ये फिगर जो है गवर्नमेंट कुछ कैलकुलेशंस के बेस में आगे जा रही है। और यहाँ एक प्रश्न ये निकल के आता है कि अफोर्डेबल सेगमेंट में हम काम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट बहुत कुछ कर रही है। क्या Habitat for Humanity India जैसी संस्थाएं और कॉर्पोरेट एजेंसीज हो गई और कोऑपरेटिव सेक्टर्स हो गए, इंडस्ट्रियल यूनिट्स हो गई, क्या ये लोग मिल के आके उस बड़े जो ड्रीम है, गवर्नमेंट का जो ड्रीम है, लोगों का जो ड्रीम है, उस तक क्या हम पहुंच सकते हैं, यानी वो एक बड़ा कदम रहेगा। इसके अलावा यदि मैं रियल एस्टेट सिनेरियो की बात कहूँ तो ये कहूँगा कि आ, सरकार के जो द्वारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो लेके आए हैं, एनहांसमेंट जो किया है उन्होंने, वो एक बड़ा कदम है। तो उसके कारण भी जो है हाउसिंग सेक्टर में, रियल एस्टेट में बड़ा बूम नज़र आता है। तो ओवरऑल बहुत रियल एस्टेट सेक्टर ग्रूम बहुत अच्छा कर रहा है। कहीं ना कहीं अफोर्डेबल यूनिट्स जो हैं उस पर हमें फोकस की आवश्यकता है, यदि मैं उसको नटशेल में कहूँ तो।
ઓકે, તો આપણે અહીં આગળથી ખાસ કરીને જો વાત કરી, રાજીવજીએ આપણને સમજાવ્યું કે રિયલ એસ્ટેટનો ગ્રોથ તો આપણે જે રીતે જોઈ રહ્યા છે, આપણા તમામ એપિસોડની અંદર આપણે ડિસ્કસ પણ કરતા હોઈએ છીએ કે આ ચાલુ છે, આગળ વધવાનો છે અને અફોર્ડેબલ હાઉસિંગ ઉપર પણ ખાસ ધ્યાન આપવાની જરૂર છે અને અપાઈ પણ રહ્યું છે. હાલ સમય થઈ રહ્યો છે એક બ્રેક લેવાનો, લઈશું બ્રેક અને બ્રેક બાદ આપણે આ ચર્ચામાં આગળ વધીશું. બ્રેક બાદ પ્રોપર્ટી ગુરુમાં આપનું ફરી એક વખત સ્વાગત છે અને આજે આપણે જે ખાસ ચર્ચા કરી રહ્યા છે એની એ ચર્ચામાં આપણી સાથે Rajiv Ramanજી અને સુપ્રીતાજી જોડાયેલા છે. सुप्रीता जी, आप बता रहे थे कि घर सिर्फ घर चार दीवारी बना देने से, एक रूम बना देने से नहीं हो रहा है, आप एक अच्छी लाइफ देने की कोशिश सभी, वो चाहे गरीब हो, EWS कैटेगरी में आते हो, सबके लिए कर रहे हैं। तो मुझे आपसे आगे ये समझना था, SwachchBharat मिशन आपको हेल्पफुल हो रहा है या आपको कुछ CSR एक्टिविटी हेल्पफुल हो रही है, थोड़ा इस बारे में हमें जानकारी दीजिए।
जी हाँ, CSR के जो गाइडलाइंस आए हैं, जैसे हम जानते हैं कंपनीज एक्ट 2013 सेक्शन 135 को रिवाइज किया गया था और उसमें CSR का एक मुद्दा आ गया था जहाँ पे CSR के बारे में ये लिखा था कि एक शेड्यूल सेवन एक्टिविटीज़ का लिस्ट था जिसमें इन सब कार्यों के लिए जो कॉर्पोरेट्स है उनको अनुदान देना चाहिए। और ये भी आ, सामने आया था कि जो कॉर्पोरेट्स पहले से कर रहे थे काम फिलांथ्रोपिक वर्क वो जारी रख रहे थे, बट जो नहीं कर पा रहे थे अलग अलग कारणों की वजह से वो भी अब उसमें अनुदान करना शुरू कर दिया है उन्होंने।
एक बात हम अगर देखें, ये जो सारे एक्टिविटीज़ है उनमें जो SwachchBharat मिशन जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था 2014 में, उसको बहुत बूस्ट मिला है, क्योंकि कॉर्पोरेट्स ने भी वो नीड जो है ओपन डिफिकेशन को एंड करने की जो नीड थी हमारे देश में, उसको पहचाना और उसको सही तरीके से और बहुत अच्छी तरीके से सपोर्ट किया है। अगर आप housing देखते हैं तो शेड्यूल सेवन के अंदर housing कहीं पे भी डायरेक्टली मेंशन नहीं है, वो आइदर रूरल डेवलपमेंट के अंडर है या फिर डिजास्टर रिस्पांस के अंडर है। हमारा हैबिटेट में हमारा ये मानना है, अगर हम housing को एक मेन एक्टिविटी के तौर पे अगर ये बदलाव लाते हैं हम शेड्यूल सेवन में, तो शायद बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा अलग अलग डोनर्स से, कॉर्पोरेट से, इवन लोकल गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ से और कम्युनिटीज़ से। सो, ये एक बहुत ही एसेंशियल मुद्दा है कि housing को भी हम ज़्यादा फोकस करें आते समय में। इसके अलावा अगर आप जागतिक तौर पे भी देखिएगा तो सी एस आर गाइडलाइंस बहुत सारे देशों में नहीं है। हमारे खंड में, एशिया खंड में, चाइना में है, इंडोनेशिया में है और इंडिया में है। और इंडिया में जो है, भारत में जो है, ये सबसे स्ट्रक्चर्ड है सी एस आर जो फ्रेमवर्क है। और जैसे समय बढ़ता जा रहा है उसमें और ज़्यादा बारीकियाँ आ रही है और ज़्यादा गाइडलाइंस आ रहे हैं, जिसके वजह से हम sustainable, long term sustainable work या काम कर पा रहे हैं। तो ज़रूर बिना कोई शक सी एस आर से बहुत फ़ायदा हुआ है कम्युनिटीज़ का, समाज का और हमारे देश का भी। शुक्रिया।
જી, તો આપણે અહીંયા આગળથી ખાસ વાત કરી રહ્યા છે કે ઘર અને જે રીતે આપણે જોયું કે આની અંદર જે આપણે સ્વચ્છ ભારતની આપણા દેશની અંદર વાત થતી હોય છે, સ્વચ્છ શૌચાલયની પણ વાત કરવામાં હવે આપણે ક્યાંય પાછળ પડવાની જરૂર નથી કે કોઈ શરમ અનુભવવાની જરૂર નથી. આની જરૂર છે અને એ જરૂરિયાત પૂરી કઈ રીતે થાય એ અંગેની ખાસ આપણે અહીંયા આગળથી ચર્ચા કરી રહ્યા છે. राजीव जी, क्या आप हमें थोड़ा डिटेल में बता सकते हैं कि पैन इंडिया में आप काम कर रहे हैं, कौन से स्टेट में किस तरीके का काम हो रहा है या कहाँ पे ज़्यादा नीड है और आपको वहाँ पे आप वहाँ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, क्या किस तरीके से काम हो रहा है?
देखिए, एक हमने एक इंटरनल एक इकोसिस्टम एनालिसिस स्टडी हमने किया था, जिस हिसाब से जो मेजर स्टेट्स जो निकल के आ रहे हैं उसमें एक यूपी हो गया, राजस्थान हो गया और आप कह सकते हैं महाराष्ट्र और कर्नाटका, उड़ीसा, ये कुछ ऐसे बेल्ट निकल के आए हैं जिसमें कि ऐसा लगता है कि housing का, AffordbleHousing की नीड बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा मैं ये भी कहना चाहूँगा कि यदि हम दूसरा एक चीज़ देखें कि एक सोर्स माइग्रेशन जो हम देखें, ऐसे ऐसा स्टेट जहाँ से लोग मेट्रो सिटीज़ में जाते हैं काम करने के लिए। तो यदि वो हम देखते हैं तो जैसे यूपी से आप गोरखपुर या उसके आसपास के इलाकों से लोग आते हैं, दिल्ली भी आते हैं, सूरत भी जाते हैं, गुजरात तरफ बहुत काम करने जाते हैं। तो होता क्या है कि ये परिवार जो है माइग्रेटेड है एक तरह से, तो उन परिवारों के लिए भी एक अफोर्डेबल housing जो है एक बड़ा रिस्क है इन वे, अभी तक अवेलेबल प्रॉपर ना होना। होता क्या है कि जब वो बड़े शहर में जाते हैं तो वहाँ पे छोटी सी जगहों में दस दस पंद्रह पंद्रह लोग रहते हैं, तो कहीं ना कहीं जब हम एक सेफ़ housing की या सिक्योर्ड housing की बात करते हैं तो वो लोगों तक नहीं पहुँच पाती है, क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है कि हर एक व्यक्ति को एक सेफ़ हाउस मिले। जब सेफ़ हाउस की हम बात करते हैं तो कम से कम प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी हो, पानी हवा बेहतर हो और रोड उसके बेहतर हो, और जहाँ पे वो रह रहा है उसमें वो सिक्योर्ड फील करें। तो इस प्रकार की कुछ चीज़ों का होना बहुत इंपॉर्टेंट है इन ए वे। तो स्टेट के हिसाब से जो मैंने आपको बताया, और इसमें माइनर ट्रेंड्स चेंजेस होते रहते हैं क्योंकि मुंबई में भी बहुत सारे लोग सोर्स डेस्टिनेशन से निकल के आते हैं, तो उनके लिए भी एक नीड जो है मुंबई जैसे शहर में अर्बन housing की नीड बहुत रहती है, राइट। इसके अलावा मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा क्योंकि अभी जो ट्रेंड के रूप में यदि हम देखें, हैबिटेट ये कहता है कि world where everyone has a decent place to live. तो यदि उसको मैं हिंदी में कहूँ तो एक ऐसी दुनिया जहाँ हर एक व्यक्ति के पास एक बेहतर रहने की सुविधा हो, है ना। तो जब हम इस विज़न को लेके चलते हैं, क्योंकि ये एक Habitat for Humanity India का एक विज़न है, और जब हम इस विज़न को लेके चलते हैं तो हमें कहीं ना कहीं कोशिश यही रहती है कि अफोर्डेबल housing सेक्टर में हम पर्याप्त हाउसेस बनवा सकें। वो वो पॉसिबल है थ्रू पार्टनरशिप एंड कोलैबोरेशंस। हम अकेले चाहें तो वो होगा नहीं, तो जहाँ पे कि सरकार का एक कोलैबोरेशन आ गया और बहुत सारी संस्थाएं जो उस पर गैप फंडिंग करती हैं उसका एक कोलैबोरेशन आ गया। एक चेंज जो अभी आ रहा है आने वाले समय में, वो मैं कहना चाहूँगा कि अभी जो हम घर बना रहे हैं वो ज़्यादातर आपका सीमेंट एंड मोटार के घर ज़्यादा बन रहे हैं। यदि हम उसका एक ट्रेंड देखें, सीमेंट और मोटार घर का एक वो देखें, तो ये ग्रीन हाउस एमिशन जो है, क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन बहुत होता है, तो उसके कारण क्या है कि करीब करीब 40% कहते हैं ग्लोबली जो है 40% जो ग्रीन हाउस गैस एमिशंस जो होता है वो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ से ज़्यादा है। तो कहीं ना कहीं उस कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी को जितना हम रिड्यूस करेंगे तो हम उसको जो है जो ग्रीन हाउस एमिशन जो है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं। तो वो एक मेजर ध्यान जो है Habitat for Humanity India का है। उसको देखते हुए अभी जो हमारा नेक्स्ट ट्रेंड जो चल रहा है वो ये है कि क्लाइमेट रेसिलिएंट housing या क्लाइमेट रिस्पॉन्सिव housing कैसे हम ला सकते हैं। तो अभी जितने भी हमारे घर आगे आने वाले समय में जो हम लेके आएंगे उसमें क्लाइमेट को देखते हुए चेंजेस उसमें लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये एक संक्षिप्त में आपको बता रहा था मैं।
હમ ઓકે, તો દરેકને માટે અહીંયા આગળથી એક રહેવા માટેની યોગ્ય જગ્યા, પૂરતી જગ્યા, એની અંદર બધી વ્યવસ્થા અને સાથે જ ક્લાઇમેટને લઈને પણ અહીંયા આગળથી ખાસ ધ્યાન રાખવામાં આવી રહ્યું છે. તો આ આપણે જે આખી વાત કરી કે ઘર એવું હોવું જોઈએ જ્યાં તમને તમારી બેઝિક સુવિધાઓ મળે અને તમારી હેલ્થ પણ અહીંયા આગળથી જળવાઈને રહે, તો આ રીતના ઘર પૂરા પાડવાનું કામ અહીંયા આગળ હેબિટેટ ઓફ ઇન્ડિયા દ્વારા કરવામાં આવી રહ્યું છે. आपसे मैं अभी आगे ये भी थोड़ा समझना चाहूँगी कि जिस तरीके से इस बारे में आपने बातें की, अब ये शायद एक चैलेंज हो सकती है कि कम राशि में जो आपको जितना आ, मिल रहा है उससे एक अच्छे घर की सुविधा उपलब्ध करवानी है आपको, इन सारी फैसिलिटीज़ आप जो यहाँ पे ध्यान रखते हुए, तो इसमें कुछ गवर्नमेंट के इनिशिएटिव आपको हेल्प कर रहे हैं या आपकी कुछ गवर्नमेंट से डिमांड है कि आपको यहाँ से थोड़ा सपोर्ट कर सके?
मेरे ख्याल से गवर्नमेंट ऑलरेडी PMAY प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत काफ़ी कुछ कर रहा है समाज के लिए, और जो एलिजिबल बेनिफिशरीज़ है या लाभार्थी है वो उसका लाभ उठा सकते हैं। हैबिटेट एक अपने इन्फ्लुएंस मॉडल के द्वारा एक काम ये कर रही है कि बहुत बार लोगों को जानकारी नहीं होती है कि गवर्नमेंट के स्कीम को कैसे अप्रोच करें, कैसे अप्लाई करें स्कीम्स के लिए, क्योंकि उसमें बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन होती है। आपके पास लैंड टाइटल होना ज़रूरी है, आपके proof of identity, proof of address होना ज़रूरी है। तो ये सब चीज़ों में हैबिटेट वो जो अवेयरनेस जनरेशन है कम्युनिटीज़ में वो करती है। और इसके अंडर ये भी है कि जैसे आपने कहा कि ये राशि शायद पूरा ना पड़े एक पूरे घर बनाने के लिए, तो हम क्या कर सकते हैं इसके लिए? एक तो है कि आप अच्छे से प्रॉपर टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से घर बनाएं या घर का निर्माण करें। बहुत बारी ये होता है कि पूरे लाइफ में पहली बार हम घर बना रहे हैं तो सबसे अच्छा होना चाहिए, तो ओवर इंजीनियरिंग हो जाती है कभी-कभी। जैसे वॉल का थिकनेस जितना चाहिए उससे ज़्यादा आप शायद करोगे, क्योंकि आपको एक बहुत ही स्टर्डी घर या बहुत ही अच्छा मकान चाहिए, पर वो ज़रूरी नहीं है। उससे क्या होता है कि राशि जो ऑलरेडी कम है उसमें और भी वो घट जाता है। तो ये एड्रेस करने के लिए Habitat for Humanity ट्रेनिंग करती है ऑन the field, communities को टेक्निकल ट्रेनिंग देती है, जैसे हम मेसनरी ट्रेनिंग भी करवाते हैं लोगों का, कम्युनिटी मेंबर्स का, तो वो भी करती है। और इसके अलावा उनको जानकारी देती है कि जो बाकी की राशि उनको जमा करना है वो कहाँ से आ सकती है।
तो ये सब जानकारी से भी लोग इक्विप हो जाते हैं कि कैसे अपने घर के लिए जो पूंजी है वो जमा कर सके। इसके अलावा जहाँ पे आप देखोगे कि बहुत ही गरीब लोग हैं, जो हम बोलते हैं बिलो द पॉवर्टी लाइन या जो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं, जिनके पास वो भी कैपेसिटी नहीं होता है कि वो जाके कोई अपना खुद राशि जमा कर सके, वहाँ पे हम कॉर्पोरेट्स के जो डोनेशंस है सीएसआर के तहत, उसके थ्रू हम उनकी मदद करते हैं। हम वो गैप फंडिंग जो उनको चाहिए वो ला देते हैं उनके लिए। तो इस तरह से हमारे ख्याल से सभी का एक रोल है एक सिक्योर और सेफ घर देना दिलाने में। Thank you.
ઓકે, તો દરેકને પોતાનું ઘર મળે અને સારું ઘર, સુવિધાવાળું ઘર બને એ માટે આ રીતે એક કામ થતું હોય છે. તો આજના આ એપિસોડની અંદર અમે તમને થોડી અહીંયા આગળથી સમજાવવાની કોશિશ કરી છે કે આ ઘર કઈ રીતે બનતા હોય છે. હજી એક વખત આપણે हम चाहेंगे कि हम और एक बार आपसे डिटेल में और थोड़ी चर्चा करें, थोड़ा डिटेल में जानें, पर आज के इस एपिसोड में हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Habitat for Humanity India દ્વારા કઈ રીતના ઘર અહીંયા આગળથી બનાવવામાં આવે છે, એટલે અહીંયા આગળથી ઓવરઓલ જો આપણે જોવા જઈએ તો ઘરનું સપનું ગરીબોએ કઈ રીતે જોવાનું છે, કઈ રીતે પૂરું કરવાનું છે એની પણ દિશા પણ આપતા હોય છે અને આ સપનાને સાકાર કરીને એમને એક ઘર તરીકે અહીંયા આગળથી આપવાનો એક પ્રયાસ ચોક્કસપણે અહીંયા આગળથી થઈ રહ્યો છે. તો આજના એપિસોડની આ ચર્ચામાં હાલ પૂરતું આટલું જ. હાલ મને પણ આપશો રજા. વધુ અપડેટ્સ અને સમાચારો માટે આપ CNBC Bajar સાથે જોડાયેલા રહેજો. જતા પહેલા આપને ફરી એક વખત યાદ કરાવી દઉં કે આપના ઘર ખરીદ વેચાણને લગતા, પ્રોપર્ટીને લગતા લીગલ કે કોઈ પણ સવાલ હોય અમને લખી મોકલાવો. અમારું ઈમેલ એડ્રેસ છે property Guru at the rate N W eighteen dot com. તો આ સાથે આ એપિસોડમાં હાલ પૂરતું આટલું જ. હાલ મને આપશો રજા. આપ જોતા રહો CNBC Bajar. નમસ્કાર.